आप जिस फील्ड में हैं उसमें मजभूती के साथ डटे रही है बस में जा रहा थे तीन आदमी उनमें से एक मौलाना सहाप थे पूरे मौलाना नहीं थे थोड़े मौलाना थे। मुकमल मौलाना नहीं थे और दो और भी आदमी था पैंट शट पहना हुआ तो कंडेक्टर ने कहा कि पैसा दीजिए तो जो पैंट शट वाला था उसने कहा उसके पास पैसा ही नहीं था उसने सोचा कैसे बचे हमको मालदा पहुँचना है फिरी में कैसे जाए तो उसने कहा कि मैं I am a staff बहुत आसान है I am a staff बोल दिया कंडेक्टर चलाग था कंडेक्टर सोच लिया कि ये जूट बोल ला है पैसा नहीं है इसके पास उसने कहा कि अच्छा आपके पास पैसा नहीं है कहा पैसा है मेरे पास लेकिन मैं staff हूँ कहा कि अच्छा आप स्टाफ है तो कंडेक्टर की spelling कीजिए क्या है अब कंडेक्टर की स्पेलिंग कैसे करेगा जाहिल था वो उसकी पिटाई कर दी बस में जो कंडेक्टर जो टिकट काटते हैं जो पैसा लेते हैं उसको कंडेक्टर बोलते हैं दूसरे के पास गए दूसरे ने भी कहा कि I am I staff पहले बाले को मुँ मारके मुँ तोड़ दिया उसका खून निकलने लगा बस से भी नीचे उतार दिया दूसरे के पास गए तो दूसरे ने भी कहा कि I am I staff का कि अच्छा तुम भी staff हो तो पढ़े लिखे होगे का कि हा बोलिये क्या करना है का कि कंडेक्टर की spelling करो तब कंडेक्टर की spelling वो कहा से करे वो भी बेचारान पर था उसके पास भी पैसे नहीं थे उसकी भी पिटाई हुई उसका भी मार कर मुँ फुला दिया उसके पास पीछे बैठे वे थे मौलाना साहब अब मौलाना साहब के पास भी पैसा नहीं तो कंडेक्टर उसके पास गया मौलाना साहब से कहा कि मौलाना साहब टिकट कहा कि मैं स्टाफ हूँ उसने उर्दु में बोला मैं स्टाफ हूँ हिंदी बे तो कंटेक्टर ने कहां कि अच्छा आप भी स्टाफ हैं कहां कहां देखें दो का क्या हाल हो आए कहां नहीं मेरी वह हालत नहीं होगी मैं स्टाफ हूँ पड़ा लिखा हूँ मैं बोल ये क्या करना है का कि जो उनसे कहां वो ये तुमसे भी कहता हूँ का वो spelling करना है contactor का कोई बात नहीं spelling करता हूँ मैं अब वो बिचारे मौला ना वो कभी मदर्सा नहीं गए इस्कूल नहीं गए अंग्रेजी A, B, C, D जानते ही नहीं कभी पढ़ा नहीं A, B, C, D क्या है नहीं है कैसे करें वो contactor के spelling अब विचारा confused हो गया confused क्या पसीने भी छूट रहें क्यूं एक तरफ पिटने का डर है ख़़ा होकर सामने एक दम कहरा कि जल्दी करो spelling और एक तरफ बेज़्यती भी है उसके बाद सर थोड़े देर के लिए नीचे किया, सोचा सोचने के बाद सर उठा कर बोलता हाँ बोलो क्या करना है का कि contactor की spelling करो का करता हूँ उन्होंने करना शुरू क्या का काफ नून जबरकन टे ये काफ जबरकन टेरे जबर्टर, contactor अब भीचारा जो contactor था वो confused हो गया कि contactor की spelling कौन से जबान की spelling का कि ये spelling किया तुमने का हाँ spelling किया है हमने का कि spelling कौन से जबान में किया है लातिनी जबान में किया है कि फ्रांसी सी जबान में किया है कि फ्रेंच में किया कहा क्या रहे हमने उर्दू में किया है कहा उर्दू में इस्पेलिंग होता है कहा इस्पेलिंग ने होता हिज्जे होता हिज्जे बला आप बताओ दो तीन जे का मीम वाजबर्माओ लामाली जबर्ला नूनाली जबर्ना मौलाना को और बता ऑँ कामी में मार्शा मिम जबरमा दाले जबरदर सीनhेज से मदरसा ऐसा और बता ओ तो तेन चार बताया तो और बता है कि लो कहा की यह सब में और दू में सपैलिंगय का हमँ उर्दू में शब्छाए अब बिचारा वो जो कंडेक्टर है, वो सोचा कि बड़ा अदम ये प्रोफेसर है शायद, उठा करका चलिये सरागे बेठे, अब बिचारा वो नरसरी की वो दिनियात के उस्ताज, अपनी जिस लेंग्वेज में पकड़ है, उस लेंग्वेज में उन्होंने काम किया, अकलम पना कर देता या उल्टा-पुल्टा करता तो पिटाई होती बिचारे की लेकिन देखे कैसे दिमाग लगा के बचाया अपने आपको बचाया सम्मान और मिली उसको इस्पेशल सीट पर जाया कि उसको बिठाया कि आई या प्रोफेसर सहाव है पता चला कि वो प्रोफेसर की इसे भी नहीं जानते थे कुछ भी तो यही है आप जिस फील में है आप उस फील के राजा है आप जिस धर्म में है उस धर्म के धार्मिक बन कर रही है कहीं पर भी मुकंबल नौलिज रखिया ऐसा नहीं है जना आपके दुनिया के ताना देने से हम अपनी बच्चियों को बेपर्दा कर देंगे, दुनिया के डराने से, हम अपने एमान से फिर जाएंगे, इतनी आसानी से एमान और इसलाम हम तक नहीं आया है, हम भले ही मुर्तद हो जाएं, या इसलाम से हमारा रिश्टा कमजोर हो जाएं, तो अल्लाह तबारक वताला, ऐसा नहीं है कि इसको खत्म कर देगा, हम अगर अल्लाह की नाफर्मानी पर उतर जाएं, तो अल्लाह तबारक वताला दूसरों को ख़ला कर देगा, या ऐयुहा लजीन आमनु इन ततवल्लों यस्तब्दिल गोमन गैरकुम, एए एमान वालो, अगर तुम दीन से शरियत से मुड जाओगे, अलग हो जाओगे, तुम नमाज नहीं पड़ोगे, जकात नहीं दोगे, रोजें नहीं रकोगे, हज नहीं करोगे, जोड़ तुम बोलोगे, शराब तुम पीऊगे, बेपर्दगी तुम्हारी माओं बेहनों के बीच में होगी तो याद रखो अला तबारक वताला तुम्हारे बदले किसी और कौम को खड़ा करेगा उन से अपनी बंदगी का काम लेगा और तुम जाओ फिर तुम्हारी तरह वो कौम नहीं होगी अगर हम ऑला के नाफर्मानी करें अगर हम अगर कोई आप से पूस्ता है कि आपके नभी ने क्या दिया तो आप यूँ कहिना कि नभी ने इस दुन्या को तबाह होने से बचाया है और सुनो दुन्यावालो कल क्यामत में जब सारे लोग सारे लोग एक एक फर्द परेशानी के आलम में मुबतला होंगे सब या रब नफसी नफसी कह रहा होगा सब के सब या रब नफसी नफसी आदम के पास जाएंगे वो भी कहेगा या रब नफसी नफसी हजरत नू के पास जाएंगे वो भी कहेगा या रब नफसी नफसी हजरत अबराहीम के पास जाएंगे लोग वो भी कहेंगे या रब नफसी नफसी इसमाईल के पास वो भी या रब नफसी नफसी सुलिमान के पास वैकूल सुलिमान साहिब अलम्लुकती यौम अल्कियामा या रब नफसी या रब नफसी वे रब नफसी या रब नफसी सब लोग रब नफसी नफसी कह रहे होंगे लेकिन अगर कोई कह रहा होगा अपनी कोम के लिए हमारे और आप के लिए वो एकी जात है वो एकी नभी है वे रब रसूलना वनभीना وَحَادِيُّنَا شَفِيُّنَا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القیامة و محمد الرسول اللہ کی ذات ہے جو کہہ رہے ہوں گے یا رب امتی کل قیامت میں بھی ہماری اور آپ کی سفارش کرنے والا کوئی مائے کلال ہوگا تو محمد الرسول اللہ صلى الله عليه وسلم ہوں گے کوئی اور نہیں ہوگا اس لئے دنیا والوں سے کہنا کہ اس دنیا کو بچایا ہے تباہ ہونے سے जगत पती असिनाश दूदमन अट्पेश वर्य गुनन विताहा इस दुन्या का पती अगर कोई है इस दुन्या का मुहाफिज अगर कोई है तो आखरी नभी मुहम्मद अबन अब्दुल्लाह मुहम्मद र्रसूलूलाह सल लौह अलही वसल्म की जात है कल खयामत में भी अगर बेड़ा पार होगा कल खयामत में भी अगर सिफारिश किसी की काम आएगी तो मुहम्मद र्रसूलूलाह आएंगे सिफारिश करने के लिए मेरे भाईयो इसका ये मतलब नहीं कि हम और आप अच्छा अमल करना छोड़ दें नहीं आपकी टिसी और गिरेट रिस्पॉंसिबिलिटी और तो पे अफर सला फाइब टाइम जाड़े और तो पे जका और पिलिग्री मेंस तो मक्का और तो कीफ फास इन दे मन्थ आफ हौली रमज़ान रमज़ान में रोजा रखना जकात देना हच करना पाबंदी से नमाज पढ़ना देर आर फाइव पिलर्ज आफ इसलाम इसको कंटीन्यू मस्तकिल हमें करते रहना हाँ एक बात और बताते हैं कि अगर दुन्या आप से सवाल करे दुन्या आप से कहे कि मौलाना अब तो छोड़ दीजिए क्या जरूरत है मौडरनाइस होना चाहिए दुन्या को इसलिए कौरान और सुन्नत पर अगर हम आमल करेंगे तो हम मौडरन नहीं बन सकते बिल्कुल गलत जवाब उसको दीजिएगा कि दुन्या में इहसान अगर किसी का है तो पर्ण पढ़ने वालों का और इस पर्ण का है आज भी किसी जमाने में एक बादशा ने नया दीन लाँच करने की कोशिश की थी पता उस बादशा का नाम क्या है अकबर बादशा नया दीन दीन इलाही के नाम से यानि पर्ण में मोडिफाई करके कुरान और शरीयत को मिला कर और कुछ अपनी बाते मिला करके उन्होंने एक नया दीन बना दीन इलाही लेकिन वो गुर्बान जाये मुझदित अल्फसानी रहमतुलाही अले पर उन्होंने उनके बातल अकीदे का मकाबला किया फिर वो चली नहीं जादा दिन तक क्यों डुबलुकेट है वो उसका मुहाफिस कोई नहीं इसका मुहाफिस तो खुद ही अल्ला है अभी आप हमसे कहेंगे हम पढ़ना शुरू कर दें कि क्यों हमारे सीने में अभी आपके मदर से कि बच्चे किसी से पर कि कई ये वो करना परना सुरू कर देंगा उसके सीने में कुरान है लेकिन दुन्या से कगईए कि इस कुरान को पर परकर महाण इंसान पैदा हुए बड़े बड़े इंसान पैदा हुए जिन्होंने दुन्या के अंदर नेने अविश्कार नेने इजादात किये हवाई जहांस का फादर कौन है फादर ओफ अविएशन कौन है अबो हुजेफा कौन था खुरान पढ़ने वाला था कि नहीं था बताईए MBBS डॉक्टर MD डॉक्टर MD स्टुडेंट जो डॉक्टर इस्टुडेंट डॉक्टर बनते हैं MBBS के बार लंदन यूनिवस्टी कब कैम्बरेज यूनिवस्टी कब वुजूद में आई तेरवी सदी में तेरवी और चोदवी सदी में सबसे पहली यूनिवस्टी दुन्या की फ्रांस के अंदर ग्यारवी सदी इस्वी में ग्यारवी सदी में लेकिन उससे पहले तालीम गाह कहा था पता है सुफ़ा का मदरसा था के नहीं था तालीम वहां होती थी उससे पहले सुफ़ा मदरसा से पहले दार अर्कम में तालीम होती थी और ऐसा नहीं कि قرآن و حدیث पढ़कर इल्म कीमिया, इल्म फलसफा कीमिया को आज अल्केमिस्ट बना दिया फलसफा को आज साइंस बना दिया इल्म साइंस ये सब कुरान से है एक बच्चा कुरान पढ़कर निकला हाफिज इल्कुरान बना दस साल की उमर में उसका नाम है शेख हुसाइन इबन अली सीना उसने किताब लिखे अल्कानून ये किताब आज भी पढ़ाई जाती है लंदन में मेडिकल की स्टूडेंट को आज भी अबुल कासिम अज़हरावी इसकी थियोरी आज भी इस पर अमल होती कुरान पढ़ने वाले थे ये सब के सब ये सिर्फ बड़े नाम आपके सामने में पेश कर रहा आईरुवेदिक दवाई हम लोग इस्तमाल करते है पूछो आईरुवेदिक के जो रिटेलर है उसे पूछो कि आईरुवेदिक दवाई का फाउंडर कोन है बानी कौन है नहीं बता पाएगा आयुलवेटिक दवाई का फाउंडर का नाम अबुमनसूर बगदादी है जो गुरान करीम पढ़ना तिलावत करना जानता था 1923 में डॉक्टर का इमाम कोई है था अबुबकर मुहम्मद बिन जकरिया राजी 1923 में कौरान पढ़कर डॉक्टर का इमाम बना मुतिया बिन हो जाए तो आप बिरात नगर जाते नेपाल इलाज के लिए इस मुतिया बिन का सबसे पहला सर्जन आई सर्जन जिसको कहा गया काउन अबुलकासिम अमार मुसिली कौरान पढ़ने वाला साथ साथ प्लैनेट्स हैं हमारे सोलर सिस्टम में साथ साथ मेंसे जो चठा वीनस है शायत वीनस वीनस को खोज करने वाला कौन कौरान पढ़ने वाला इबन हैसम भेट में पत्री हो जाए मसाना कमजोर है बच्चे की ट्रीक्मेंन कैसे होगी चेचक की दवाई का इलाग खोज सबसे पहले कौन करता है यही डॉक्टर का इमाम अबुबक्र मुहम्म्द बिन सकरियार राजी अज़हरावी हमारे मदर्सों को मत्टटो लो हमारे मदर्से में पढ़कर हाफिज कुरान बनने के साथ-साथ एक तरफ फलसफे का इमाम इमाम घजाली बनता है तो दूसरे तरफ वही पर बैरूनी भी पैदा होता है जो दुन्या का सबसे बड़ा वग्यानिक माना जाता है यह कौरान यह शरीयत यह नभी की जिन्दगी पर इतरास करने से यह मत समझो कि हम कौरान से दूर हो जाएंगे हम तुम्हारी गुलामी करने लग जाएंगे नई और हो भी नहीं सकती इसलिए कि बेशमार सहाबाए कराम ने अपनी जानों की गुर्बानी पेश करके मेरे भाईयो यह इसलाम की तुम्हारी की है इसलाम हम तब पहुचा है बड़ी गुर्बानी दी मेरे माँ और बहनो जितनी गुर्बानी मर्द हजरात की है उतनी ही गुर्बानी औरतों की भी रही है आपकी भी रही आपको भी पीछे नहीं हटाना है मेरी तक्रीर रिकॉर्ड हो रही मैसी इमान चल की उन सत्रा बहनों से कहना चाहूंगा जिन्होंने पैसों की वज़ा से अपने इमान का सौदा किया याद करो आप याद करो बीवी सुमया की जिन्दगी को जब उन्होंने कलिमा पहा अगर तुम्हे अपनी जान बचानी है तो बताओ मैं तुझे माफ कर दूँगा लेकिन तुम मुझे बता दो कि मैं मुहम्मद अब्दुल्ला को अपनी और रसूल नहीं मानती मैं तुझे आज बख़श दूँगा जैसे आज ये कुर्सी अक्तिदार पर बैट कर जालिम लोग हक गोलने वालों को कहते है कि तुम मेरे हक में बयान दो ने तुम्हे जेल में डाल दूँगा यही तरीखा था अबुचहल का जो आज ये लोग तरीखा अपनाए हुए मैं फिर से कहता हूँ कि जल्म फिर जल्म होता है जब बढ़ जाता है जब वो तेज होता है तो उसके खात्मे का वक्त आ जाता है उसका खात्मा करने वाला कोई ने कोई अल्ला तबारक वताला इस जमीन पर भेज़ता है निजाम है अल्ला तबारक वताला का हमारे हिंदु भाईयों की किताबों में भी इस निजाम इस सिस्टम को बयान किया गया है यदा यदा ही दरमस्स गलान इरिभवती भारता अब युद्धानम दरमस्स ददातमानम सुर्जाव हम जब इस धर्ती पर पांडूों के उपर जिल्म बड़ा कोर्वों का अरुजन को जमीन पर उतरा औरुजन को कहा कि जाओ अरुजन को कहो कि तुम हत्यार मत डारो इसका मकाबला करो इसका खात्मा करो ये निजाम है जब दुर्गम राक्षस का जुम बढ़ा था तो भगवती मा को दुर्गा बनाकर भेजा था के नहीं भेजा था जब उसका जब अंदका सुर का जल्म बढ़ गया था तो इसी दुर्गे माताने काली के उतार लिखी नहीं री थी साफ लफजों में कहा यदा यदाही दर्मस्स गलैनिर बवती भारताब युद्धानम धर्मस्स तदात मानम सुर्जाम है जब अमन परस्ट लोगों को खत्म किया जाता है जब जुट बोलने वालों को कुर्शी दी जाती है करप्ड करने वाले लेका समान किया जाता है माला पहना कर गोदरा के अंदर बिल्कीज बानों की उसकी इस्ज़त लूटने वाले उसकी बेटी तीन साल की बेटी को गोट से लेकर पटक पटक कर पथर पर मारा गया और उसके जालिम रेपिष्ट को जब सजा होती है कुछ दिनों बाद पहले अभी उनको बाइस्द बरी की जाती जब तुम रेपिष्ट को बरी करोगे बाहर करोगे तो दुन्या के गानौन को तुम बलัल सकते ओュ तुम कुर्सी पर बैटकर अपनी पावर का इस्तामाल कर सकते हो लेकिन याद रखना मरना तुम्हें भी है अल्लह के पास तुम्हें भी जाना है अल्लह तबारक वत्हला कहेगा लिमने लिमल्कुयाम बताओ आज बादशाहत किसकी है आज हकूमत किसकी है आज का प्राइम मनिश्टर मैं हो आज का बादशाह मैं हो आज का सुप्रीम कोट का चीफ जस्टिस मैं हो आज कौन बचाएगा जरा खुदा से खौफ खाकर किसी के ओपर जल्म मत करो किसी का पत तशद दुन मदकरा